आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है फॉस्फोरस किस प्रकार का पोषक है? आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो जो फॉस्फोरस है वह पौधों के लिए पौधों के लिए बहुत आवश्यक है। क्या है? पौधों के लिए आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि यह पौधों का मुख्य पोषक तत्व है। कौन सा पोषक तत्व है? मुख्य पोषक तत्व है, क्योंकि जो पौधों के लिए जो सत्रह पोषक तत्व आवश्यक होते हैं उनमें जो मुख्य पोषक तत्व होते हैं वह होते हैं नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाश। ठीक है, तो यह कौन सा है? यह मुख्य पोषक तत्व है। ठीक है, जो फॉस्फोरस रहता है वह कार्य क्या करता है? जो फॉस्फोरस रहता है वह यह कार्य करता है, यानी कि जो कोशा विभाजन होता है, जो कोशा विभाजन होता है या जो कोशिका विभाजन होता है उसमें जो फॉस्फोरस रहता है वह क्या करता है? सहायता करता है। और यह न्यूक्लिक अम्ल, फॉस्फोलिपिड्स व फाइटिन का निर्माण भी करता है। क्या करता है यह? फाइटिन का निर्माण भी करता है। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यह प्रकाश संश्लेषण में सहायता करता है। किसमें करता है? प्रकाश संश्लेषण में सहायता करता है। ठीक है, और यह क्या होती है? जो कोशिका झिल्ली या जो कोशा झिल्ली होती है, यह कोशा झिल्ली क्लोरोप्लास्ट तथा जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसका मुख्य अवयव है। और जो फॉस्फोरस मिलने से जो पौधों में जो बीज की जो स्वस्थ रहते हैं, बीज की जो अवस्था रहती है वह क्या होती है? अच्छी होती है तथा वह क्या होते हैं? स्वस्थ रहते हैं और स्वस्थ पैदा होते हैं और उन बीजों का भार बढ़ता है। क्या होता है? भार बढ़ता है, वह रोग नहीं होते हैं, यानी कि कीट प्रतिरोधकता, कीट प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। ठीक है, और क्या होता है? जड़ें तेजी से विकास करती है, पौधों के खड़े रहने की क्षमता आती है। साथ ही साथ सबसे ज़रूरी है जो फल रहते हैं वह जल्दी पक जाते हैं। ठीक है, तो यह सब जो रहते हैं वह फॉस्फोरस के कारण होते हैं और वह क्या होता है? मुख्य पदार्थ होते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।